नमस्कार, मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं PhysicsWallah Hindi Medium YouTube channel पर। हम लोग अपनी क्लास टेंथ के प्यारे बच्चों के साथ बात कर रहे हैं और क्लास टेंथ के प्यारे बच्चों के साथ बात करते हुए सोशल साइंस यानी कि सामाजिक अध्ययन जो हमारा विषय है उसको हम लोग आप सभी के साथ डिस्कस कर रहे हैं। हम लोगों ने अपनी पिछली क्लास जो आप सभी के साथ करी थी वो थी भारत में राष्ट्रवाद से संबंधित, और उस पूरे के पूरे चैप्टर को हम लोगों ने आप सभी के साथ क्वेश्चंस की फॉर्म में समझ लिया था। समझा था कि नहीं समझा था? जी हाँ। और हमने आपसे पूछा था कि बच्चों आप कौन सा चैप्टर को कराना चाहते हो, तो अधिकतर बच्चों ने संसाधन एवं विकास इस चैप्टर की करी थी डिमांड, तो इसको हम लोग आप सभी के सामने रख रहे हैं। आ, क्लास टेंथ के जो हमारे प्यारे बच्चे हैं उन सभी के साथ हमारी होगी बातचीत। और ये जो नया चैप्टर है दोस्तों भूगोल के अंदर हमारा मौजूद है संसाधन एवं विकास, इसको हम लोग बहुत अच्छे तरीके से आप सभी के सामने डिस्कस करेंगे। बहुत से बच्चों का ये भी कंफ्यूजन था कि सर हम सीबीएसई बोर्ड के हैं, क्या हमारे लिए हैं, सर हम बिहार बोर्ड के लिए हैं, क्या ये चैप्टर हमारे लिए है? भाई आप UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board, CBSE board, Bharat के किसी भी बोर्ड के अंदर मौजूद हों, अगर आपके पास सामाजिक अध्ययन Hindi Medium में है तो आप सभी के लिए हमारा ये जो प्लेटफॉर्म है, हमारी जो ये क्लासेस हैं बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप समय को बिल्कुल भी व्यर्थ नहीं करेंगे दोस्तों, आप सभी के साथ संसाधन एवं विकास इस चैप्टर को बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग समझेंगे। इस पूरे चैप्टर को बहुत ही गहराई के साथ, बहुत ही सजगता के साथ हम लोग समझने वाले हैं। आपको इस क्लास को शुरू से लेकर आखिर तक करना है और किसी भी तरीके का कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को अपने दिमाग में नहीं रहने देना है। कंफ्यूजन रहेगा ही नहीं भाई, हम बहुत आसानी के साथ इस पूरे चैप्टर को समझने वाले हैं। चलिए दोस्तों, समय को बिल्कुल व्यर्थ ना करते हुए हम लोग अपनी क्लास को शुरू कर देते हैं। संसाधन एवं विकास ये हमारा चैप्टर है, भूगोल से ये संबंधित है, बड़ा मजा आने वाला है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यही डिस्कस कर लेते हैं कि हमारी आज की इस क्लास में आप और मैं क्या पढ़ेंगे। हमारी आज की इस क्लास में दोस्तों अगर आप देख पा रहे हैं तो हम लोग इस चैप्टर से संबंधित लघु उत्तरीय प्रश्न। अब लघु उत्तरीय प्रश्न का मतलब क्या होता है भैया? शॉर्ट क्वेश्चंस जो होते हैं आपके पेपर में पूछे जाते हैं, दो नंबर के, तीन नंबर के, और इस चैप्टर से संबंधित जितने भी लघु उत्तरीय प्रश्न हो सकते हैं उनको हम लोग आपके सामने रखेंगे। उसके बाद हम लोग बात करेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में। भाई दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का मतलब क्या है? लॉन्ग क्वेश्चंस भी तो आते हैं ना आपके पेपर में। जी हाँ, तो लॉन्ग क्वेश्चंस भी इस चैप्टर से संबंधित संसाधन विकास, इसको हम लोग आपके सामने रखने वाले हैं। और उसी के साथ साथ इस चैप्टर से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग आप सभी के सामने रखेंगे। तो संसाधन एवं विकास ये है हमारा चैप्टर। कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, हम लोग बहुत अच्छे तरीके से इस चैप्टर की शुरुआत से लेकर आखिर तक की कहानी को समझेंगे क्वेश्चंस की फॉर्म में, सवालों की फॉर्म में, प्रश्न की फॉर्म में। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जैसे चैप्टर का नाम आप लोगों ने देखा, चैप्टर का नाम क्या है दोस्तों? चैप्टर का नाम है संसाधन। सवाल यहीं से बन जाता है कि आखिर संसाधन क्या है। आप लोगों ने अपनी पिछली क्लासेस के अंदर, जब आप लोग क्लास नाइन्थ में थे, क्लास एट्थ में थे, कहीं ना कहीं इस शब्द को जरूर सुना होगा, संसाधन। अगर मैं आपसे पूछूं तो आप मुझे बताइए कि संसाधन का मतलब क्या होता है। कमेंट में बताइए दोस्तों कि आपके हिसाब से संसाधन ये जो शब्द है इसका अर्थ क्या हो सकता है। अगर हम लोग सिंपल सरल शब्दों में इसको समझने की कोशिश करें कि ये जो शब्द है संसाधन, हम अपने आसपास ना बहुत सारी चीजों को देखते हैं, देखते हैं कि नहीं देखते? जी हाँ, संसाधन हमारे आसपास मौजूद वो सभी चीजें हैं, वो सभी वस्तुएं हैं जिनका प्रयोग हम लोग अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए करते हैं। सर क्या बोला, समझ नहीं आया, चलिए इसको और अच्छे तरीके से समझते हैं। आप अपने आसपास बहुत सारी चीजें देख रहे हैं। जी हाँ, आप अपने आसपास क्या देखते हैं कि आप अपने कमरे के अंदर, जिस कमरे के अंदर आप बैठे हैं वहां पर एक पंखा है, और पंखा एक प्रकार से आपका संसाधन है क्योंकि ये आपकी आवश्यकता की पूर्ति कर रहा है। अगर आपको गर्मी लगती है तो आप पंखे को ऑन करते हैं और वो आपको ठंडक देता है। आपके घर में रखी जो फ्रिज है, रेफ्रिजरेटर है, वो भी एक संसाधन है, है ना, क्योंकि आपको वहां से ठंडा ठंडा पानी मिलता है। तो आपके आसपास मौजूद वो सभी चीजें जो मुख्य तौर पर आपकी आवश्यकता की पूर्ति करती हैं, जो आपकी जरूरतों को पूरा करती हैं, उन सभी चीजों को हम लोग संसाधन कहते हैं। लेकिन पेपर के अंदर हमें इसकी परिभाषा को किस तरीके से लिखना होगा और इसके क्या अच्छे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, चलिए अब उसको समझने की कोशिश करते हैं। संसाधन क्या है? जनरल टर्म में साधारण तरीके से हमने समझा, हमारे आसपास मौजूद वो सभी चीजें जिससे हमारी जरूरतें पूरी हो जाती हैं उनको हम लोग संसाधन कहते हैं। परिभाषा किस तरीके से रखी जाए पेपर के अंदर ताकि पूरे नंबर मिले, चलिए अब ये देखते हैं। भैया हमारे पर्यावरण में, पर्यावरण का मतलब हमारे आसपास, आप क्या देखते हैं दोस्तों, हमारे पर्यावरण का मतलब क्या हुआ, हमारे आसपास आप लोग बहुत सी ऐसी वस्तुएं देखते हैं, है ना, बहुत सी ऐसी चीजें देखते हैं, बहुत सी ऐसी मशीनें देखते हैं जिनका प्रयोग आप लोग अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए करते हैं, जिससे हमारी जरूरतें पूरी होती हैं। ऐसी वो सभी वस्तुएं जो आपके आसपास मौजूद हैं जिससे आपकी आवश्यकता की पूर्ति होती है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, उसी को हम लोग संसाधन कहते हैं। लेकिन संसाधन के अंदर, इसकी परिभाषा के अंदर एक और चीज है, वो क्या है दोस्तों, यहां पर एक शब्द लिखा हुआ है प्रौद्योगिकी। हमारे आसपास मौजूद सभी चीजें हैं, है ना, क्या हम लोग उन सभी चीजों को प्रयोग में ला सकते हैं? नहीं। हमें किसी चीज को संसाधन के रूप में प्रयोग में लाने के लिए उसको प्रौद्योगिकी या फिर आप लोग क्या कह सकते हैं, या फिर आप लोग कह सकते हैं तकनीक। तकनीक का मतलब क्या होता है दोस्तों? तकनीक का मतलब होता है टेक्नोलॉजी। जी हाँ, आपके आसपास मौजूद बहुत सी ऐसी चीजें हैं, क्या हम सभी चीजों का प्रयोग कर सकते हैं? नहीं, हमें उन सभी चीजों को तकनीक के साथ जोड़ना होता है, टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ना होता है। इसको समझते हैं एग्जाम्पल से दोस्तों। वो क्या है, देखो भैया, आप देखते हैं कि हमारी जमीन के अंदर हमें क्या दिखता है, हमारी जमीन के अंदर आपको दिखता है तेल, है ना, तो तेल निकलता है। क्या हम इस तेल को सीधा ही अपनी गाड़ियों में डाल सकते हैं, पेट्रोलियम के तौर पर प्रयोग में कर सकते हैं? क्या इस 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 तेल को हम सीधा प्रयोग में ला सकते हैं? नहीं। इस तेल को सबसे पहले निकालने के लिए हमें मशीन की जरूरत होगी और उस मशीन के द्वारा ही हम पेट्रोल को निकाल सकते हैं, पेट्रोलियम को निकाल सकते हैं और अपनी प्रयोग में ला सकते हैं। तो संसाधन हमारे आसपास मौजूद वो सभी चीजें हैं जिनसे हमारी जरूरतें पूरी होती हैं, और संसाधन को प्रयोग रूपी लाने के लिए हमें तकनीक की जरूरत होती है, हमें टेक्नोलॉजी की जरूरत होती है। जैसे आप देखें दोस्तों, पेट्रोल जमीन के अंदर मौजूद है, लेकिन अगर हमें इसे निकालना है तो हमें टेक्नोलॉजी की जरूरत चाहिए, हमें मशीनें चाहिए, है ना। तो संसाधन प्रयोग रूपी बनते हैं तकनीक से, टेक्नोलॉजी से या फिर मशीनों से। जैसे आप यहां पर कोयला देख रहे हैं, क्या देखते हैं दोस्तों, अगर हम पीछे चलें, आप लोग अगर पीछे चलें तो हम लोग यहां पर एग्जाम्पल देख रहे हैं कोयले का। जमीन के अंदर कोयला मौजूद है, लेकिन उसे निकालने के लिए हमें टेक्नोलॉजी, तकनीक की जरूरत होगी। इसी को हम लोग संसाधन कहेंगे। साधारण सी परिभाषा रही, इसको अच्छे तरीके से हमने समझा। हमारे आसपास मौजूद वो सभी चीजें जिनका प्रयोग हम लोग अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए करते हैं, भाई वही संसाधन है। और संसाधन को प्रयोग में लाने के लिए, संसाधन को संसाधन बनाने के लिए तकनीक की भी जरूरत पड़ती है। अगला सवाल, इस चैप्टर से संबंधित बहुत से और क्वेश्चंस होंगे। यहां पर हम लोग अलग-अलग तरीके से संसाधनों के अलग-अलग प्रकारों के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो बहुत अच्छे तरीके से हमें समझना है, हमने संसाधन की परिभाषा को सरल शब्दों में आपके सामने रखा है। बढ़ते हैं दोस्तों आगे, और यहां पर हम लोग डिस्कशन करेंगे उत्पत्ति के आधार पर। बहुत ही महत्वपूर्ण यह सवाल है, बहुत बार आपके पेपर के अंदर ये पूछा जाता रहा है कि उत्पत्ति के आधार पर संसाधन के कौन-कौन से प्रकार हैं। उत्पत्ति का मतलब क्या होता है दोस्त? उत्पत्ति का मतलब होता है जन्म के आधार पर, है ना, जन्म के आधार पर अलग-अलग प्रकार के हमारे संसाधन है। उत्पत्ति का मतलब हुआ जन्म के आधार पर, है ना। तो बेसिकली अगर हम उत्पत्ति के आधार पर देखते हैं तो हमारे पास दो प्रकार के संसाधन होते हैं। एक को कहा जाता है जैव संसाधन और दूसरे को कहा जाता है अजैव संसाधन। तो याद रखिएगा, उत्पत्ति के आधार पर, किसी चीज के पैदा होने के आधार पर हमने दो प्रकार के संसाधनों को देखा। एक को कहा गया जैव संसाधन और दूसरे को कहा गया अजैव संसाधन। अच्छा, पेपर में अब क्या किया जाता है, इनको भी डिटेल में पूछा जाता है। कैसे, चलिए देखते हैं। अगला सवाल आपसे यही पूछा जा रहा है कि जैव संसाधन से आप क्या समझते हैं। बहुत ही अच्छा सवाल है, है ना। जैव संसाधन से आप लोग क्या समझते हैं? भाई जैव का मतलब क्या हुआ दोस्तों? जैव का मतलब हुआ जीवित। जैव का मतलब क्या हुआ? जीवित। हमारे आसपास मौजूद ऐसे संसाधन जो जीवित हैं, जिनके अंदर जान है, जो सांस ले सकते हैं, है ना। हमारे आसपास मौजूद वो सभी संसाधन जो जीवित हैं, उन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं? उन्हीं को हम लोग जैव संसाधन के तौर पर पुकारते हैं। तो बहुत सिंपल सा आंसर रहा, ज्यादा मुश्किल तो, तो कोई आपके लिए रहा नहीं। तो सीधे तौर पर हमने देखा कि जैव संसाधन हमारे ऐसे संसाधन हैं जो सीधे तौर पर क्या है, जो जीवित होते हैं। इनको एग्जाम्पल के तौर पर आपके सामने रख देते हैं। जैसे अगर आप लोग देखें हमारे आसपास मौजूद अलग-अलग वनस्पतियां, क्या है दोस्तों, हमारे आसपास मौजूद अलग-अलग पेड़ पौधे, ये जीवित हैं, है ना। और इनसे हम लोग बहुत सारी चीजों को प्राप्त करते हैं। हम इनसे फूल को प्राप्त करते हैं, फल को प्राप्त करते हैं। तो ऐसे संसाधन जो जीवित होते हैं उन्हें जैव संसाधन के तौर पर पुकारा जाता है। और वहीं हमारे, आप देख रहे हैं दोस्तों, हमारे जीव, इनमें भी जान होती है, इनसे हमें दूध मिलता है, अलग-अलग प्रकार की चीजें इनसे मिलती हैं। तो ऐसे संसाधन जो जीवित हैं, है ना, आ, ऐसे संसाधनों को हम लोग क्या कहते हैं, जैव संसाधन के तौर पर पुकारते हैं। जैसे आपके मनुष्य हुए, मछलियां, प्राणी जगत और उसी के साथ पशुधन, वनस्पतियां, ये सब इसके एग्जाम्पल हुए।
अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि अजैव संसाधन से आप लोग क्या समझते हैं? भैया इससे आसान सवाल तो कोई हो ही नहीं सकता, है ना। इतना आसान सवाल है, क्लास टेंथ के बच्चों के लिए तो बहुत आसान सवाल होना चाहिए। अजैव संसाधन नाम में ही लिखा है अजैव। अजैव का मतलब क्या हुआ? जो जीवित नहीं है, जो जीवित नहीं है, जिसमें जान नहीं है। हमारे आसपास मौजूद बहुत सी ऐसी चीजें भी होती हैं जिनको हम लोग प्रयोग में लाते हैं, मगर इनके अंदर ना जीवन नहीं होता, ये जीवित नहीं होते हैं, और ऐसे ही संसाधन को हम लोग अजैव संसाधन कहते हैं। भैया ऐसे संसाधन जो निर्जीव होते हैं, जिनके अंदर जान नहीं होती है, जिनके अंदर जीवन नहीं होता है, ऐसे संसाधनों को हम लोग अजैव संसाधन कहते हैं। जैसे आप देखें कि हमारे पास है चट्टाने। आप क्या देखते हैं दोस्तों, हमारे पास है चट्टाने। इन चट्टानों के अंदर से हमें अलग अलग प्रकार की चीजें मिलती हैं। इन चट्टानों का प्रयोग अलग अलग तरीके से होता है। वहीं अगर आप लोग देखें कि जमीन की गहराई से हम लोग सोना निकालते हैं, हम चांदी निकालते हैं, प्रयोग करते हैं कि नहीं करते इनका? जी हाँ। क्या ये जीवित हैं? नहीं, ये निर्जीव हैं, और इसीलिए हमने इन्हें अजैव संसाधन कहा। संसाधन को समझा, उसी के हिसाब से उत्पत्ति के आधार पर संसाधन के दो प्रकार रहे, जैव संसाधन, अजैव संसाधन। जैव संसाधन क्या है वो देख लिया, और उसी के साथ साथ जो आपके अजैव संसाधन है उनको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा। अगला सवाल आपके सामने रखा है, संसाधनों के कुछ और रूप हैं, संसाधनों के कुछ और तरीके हैं, इसको भी हम लोग आपके सामने रखने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, अब सवाल यहां पर आपके सामने रखा जा रहा है, पूछा जा रहा है कि नवीकरण योग्य संसाधन क्या है। संसाधन का यह भी एक रूप है, संसाधन का यह भी एक प्रकार है, और यह भी एक बहुत ही अच्छा सवाल आपके पेपर के संदर्भ में बनता है कि नवीकरण योग्य संसाधन क्या होते हैं, इसका क्या मतलब है, इससे क्या तात्पर्य है, ये आपको बताना है। तो भाई नवीकरण योग्य संसाधन कुछ ऐसे संसाधन होते हैं, ध्यान से सुनिएगा, हमारे आसपास मौजूद कुछ ऐसे संसाधन होते हैं कि इनका प्रयोग अगर हमने एक बार कर लिया तो हम लोग क्या कर सकते हैं, एक और बार कर सकते हैं, एक और बार कर सकते हैं, एक और बार कर सकते हैं, बार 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 कर सकते हैं। कुछ ऐसे संसाधन हमारे आसपास मौजूद हैं कि अगर मैंने उनका प्रयोग एक बार किया तो मैं दोबारा से कर सकता हूं, उसका प्रयोग तीसरी बार कर सकता हूं, चौथी बार कर सकता हूं। ऐसे ही संसाधनों को हम लोग नवीकरण योग्य संसाधन के तौर पर जानते हैं। एग्जाम्पल दूं, चलिए आपको एग्जाम्पल देते हैं। भैया जैसे आप देखें सौर ऊर्जा, सूरज की रोशनी से हम बिजली बनाते हैं। अगर मैंने सूरज की रोशनी से बिजली बनाई तो क्या हम सिर्फ एक ही बार बना सकते हैं? नहीं, बार बार बना सकते हैं, मल्टीपल टाइम्स बना सकते हैं, अनगिनत टाइम्स बना सकते हैं। ठीक है, तो नवीकरण योग्य संसाधन है ना, ऐसे संसाधन होते हैं जिनका प्रयोग अगर आपने एक बार किया, आप दोबारा से इनका प्रयोग कर सकते हैं, तीसरी बार कर सकते हैं। जैसे आप क्या कर सकते हैं कि हवा से जब आप क्या करते हैं दोस्तों, ऊर्जा प्राप्त करते हैं।
उसी को भी हम लोग क्या कहेंगे, नवीकरण योग्य संसाधन कहेंगे। तो ऐसे हमारे संसाधन जिनका प्रयोग बार बार किया जा सकता है, इनको हम लोग नवीकरण योग्य संसाधन के तौर पर जानते हैं। अगला सवाल है ना, अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, ये भी एक अच्छा सवाल है और ये भी अगर आपने लॉजिक को समझ लिया होगा तो आप इसका आंसर सही दे देंगे। पूछा जा रहा है कि अनवीकरणीय योग्य संसाधन क्या होते हैं, है ना। सवाल बहुत अच्छा है, पूछा जा रहा है आपसे कि अनवीकरण योग्य संसाधन क्या होते हैं। अनवीकरण योग्य संसाधन ऐसे संसाधन हैं कि जिनका प्रयोग अगर मैंने एक बार कर लिया, अगर ऐसे संसाधन जिसका प्रयोग मैंने एक बार कर लिया तो एक बार प्रयोग करने के बाद मैं दोबारा उसका प्रयोग नहीं कर सकता। सर कुछ एग्जाम्पल्स, दो एग्जाम्पल से समझ में आएगा। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों। भाई जैसा आप लोग देखते हैं हमारे पास है जीवाश्म ईंधन। जीवाश्म ईंधन का मतलब हुआ, मान लीजिए कि भैया कोयला है मेरे पास और मैंने कोयले को जलाया, कोयले को जलाने के बाद अब कोयला राख बन गया, क्या मैं उसका प्रयोग दोबारा कर सकता हूं? नहीं, है ना। आपने देखा ऐसे संसाधन जिनका प्रयोग एक बार किया जा सकता है उसको हम लोग कहते हैं अनवीकरणीय योग्य संसाधन। ऐसे संसाधन जिनका प्रयोग मल्टीपल टाइम्स किया जा सकता है, बार बार किया जा सकता है, उन्हीं को हम लोग नवीकरणीय योग्य संसाधन कहते हैं। अच्छा, एक बात पेपर में पूछा जाता है, बहुत बार पूछा जाता रहा है कि नवीकरणीय संसाधन का एक और नाम है, तो पेपर में लिख दिया जाता है नव्य संसाधन। क्या कहा जाता है दोस्त? इसको नव्य संसाधन के तौर पर भी पुकारा जाता है। बढ़े आगे, चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ आप सभी को लेके चल रहे हैं। उम्मीद है कि आपको क्लास पसंद आ रही होगी, आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। मैं आप सब, मैं आपसे पूरा वादा कहता हूं, पूरा वादा करता हूं कि आप अगर इस क्लास को शुरू से लेकर आखिर तक करेंगे तो आपको इस चैप्टर से संबंधित कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहने वाला। ठीक है, इस चैप्टर से संबंधित कुछ और सवालों को आपके सामने रख रहे हैं और here is the next question. आपके सामने अगला सवाल है, ये पूछा जा रहा है कि अंतरराष्ट्रीय संसाधन क्या होते हैं। अब अंत, अब संसाधन करना दोस्तों एक ये भी रूप होता है जिसे हम लोग क्या कह रहे हैं, जिसे हम लोग कह रहे हैं अंतरराष्ट्रीय संसाधन। इसका क्या मतलब है, चलिए समझते हैं। भाई अंतरराष्ट्रीय संसाधन ऐसे संसाधन होते हैं जो किसी एक देश के नहीं होते, है ना। ऐसे संसाधन जो किसी एक देश के नहीं है। भारत ये नहीं कह सकता कि भैया ई वाला जो संसाधन है ये हमारा है, या फिर कोई और देश ये नहीं कह सकता। ऐसे संसाधन जो किसी एक देश से संबंधित नहीं होते हैं उनको हम लोग अंतरराष्ट्रीय संसाधन कहते हैं। लेकिन सर समझ में नहीं आ रहा ये डिसाइड कैसे होता है कि कौन से संसाधन अंतरराष्ट्रीय संसाधन है। चलिए इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। ठीक है दोस्तों, हम यहां पर बात कर रहे हैं अंतरराष्ट्रीय संसाधन। अंतरराष्ट्रीय संसाधन का मतलब हुआ ऐसे संसाधन जिस पर आप देखते हैं कि किसी एक देश का कब्जा नहीं होता, है ना। ऐसे संसाधन को समझने के लिए हमें समझना होगा, इसको एक एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं। भारत का मानचित्र आपके सामने आया। अब भारत के मानचित्र को अगर आप देखें कि अगर आपको अंतरराष्ट्रीय संसाधनों को समझना है तो उसके लिए हमें देखना होगा कि किसी देश की सीमा से, तो ये हमारे देश आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये हमारे देश की आपको सीमा दिख रही है, है ना, ये हमारे देश की समुद्री सीमा आपको दिख रही है। जी हाँ, किसी देश की समुद्री सीमा से 200 200 किलोमीटर तक, है ना, मान लीजिए कि ये दो, 200 किलोमीटर है, तो इस हमारे देश की समुद्री सीमा से 200 किलोमीटर तक के जो संसाधन है वो किसके हैं, वो हमारे देश के होंगे। इसके आगे का, इसके आगे अगर कोई संसाधन मिलता है, इसके आगे अगर कुछ मछलियां मिलती हैं, इसके आगे कुछ वनस्पतियां मिलती हैं, इसके आगे हमें कुछ और खनिज मिलते हैं, तो वो एक देश के नहीं होंगे, वो अंतर्राष्ट्रीय संसाधन कहलाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संसाधन सीधे तौर पर आप देखते हैं कि इस पर किसी एक देश का कब्जा नहीं होता। आप देखते हैं कि ये पूरी दुनिया के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं। और इसको समझने का तरीका यह है कि किसी देश की समुद्री सीमा से 200 किलोमीटर तक, है ना, 200 किलोमीटर तक का जो क्षेत्र है वो तो उस देश का है, लेकिन 200 किलोमीटर से आगे का जो क्षेत्र होगा दोस्त वो क्या कहलाता है, वो अंतर्राष्ट्रीय संसाधन की श्रेणी में आता है। तो अब 200 किलोमीटर के आगे जितने भी संसाधन मिलेंगे, यहाँ पर मछलियां मिलती हैं, वनस्पतियां मिलती हैं, खनिज मिलते हैं, तो उसे अंतर्राष्ट्रीय संसाधन के तौर पर पुकारा जाता है, है ना। तो यहाँ पर अभी हमने क्या किया दोस्तों, अभी अभी हमने यहाँ पर आपके सामने अंतर्राष्ट्रीय संसाधन की क्या परिभाषा होती है उसको आपके सामने रखा। और मैं आपको बताऊं, आपके पेपर में ये बहुत ही अच्छा सवाल बनता है और हर बार आप इसको देखते हैं, अधिकतर पूछा जाता है। अगला सवाल आपके सामने पेश करेंगे, बहुत अच्छे तरीके से हमें इसको समझना होगा और किसी भी तरीके का कोई भी डाउट आपको नहीं रखना है। संसाधन का एक और तरीका होता है जिसे हम लोग कह रहे हैं संभावी संसाधन। अरे भाई अब ये क्या है और ये किस तरीके का संसाधन है, चलिए समझते हैं दोस्तों, है ना। संभावी संसाधन किसे कहते हैं, है ना। देखो संभावी अगर हम लोग इस शब्द को देखें तो यहां पर आप लोग देख रहे हैं संभावी, और ये जो शब्द है संभावी, ये क्या है दोस्तों, ये हिंदी के संभावना, है ना, संभावना शब्द से बना है, है ना। तो संभावी संसाधन, संभावना तो समझते हैं आप, पॉसिबिलिटी, चांसेस। तो यहां पर आप हल्का सा लॉजिक अगर लगाएं तो आप लोग इस संभावी संसाधन को समझ सकते हैं। संभावी संसाधन का मतलब है कि किसी देश में मौजूद, किसी देश या फिर किसी देश के क्षेत्र में मौजूद ऐसे संसाधन जो वहां पर मौजूद हैं लेकिन अभी उनका प्रयोग नहीं हो रहा है, उनको हम लोग संभावी संसाधन कहते हैं। सर एग्जाम्पल दीजिए, एग्जाम्पल से समझ में आएगा। चल चलिए दोस्त, आपको क्या करते हैं, आपको एग्जाम्पल देते हैं। देखिए संभावी संसाधन को अगर हमें समझना है, अगर आप लोग हमारे प्यारे भारत के मानचित्र को देखें तो आप देखते हैं कि भारत में बहुत अच्छी मात्रा में, बहुत ज्यादा मात्रा में आप क्या देखते हैं, ये जो हमारा गुजरात क्षेत्र हुआ, उसी के साथ साथ आप क्या देखते हैं, उसी के साथ साथ जो हमारा ये राजस्थान क्षेत्र हुआ, यहां पर बहुत ज्यादा मात्रा में अच्छी आपको क्या दिखती है, हवा चलती हुई दिखती है। और यहां पर हम लोग क्या कर सकते हैं, यहां पर हम लोग पंचक्की लगाकर बिजली बना सकते हैं, है ना। आप क्या देखते हैं कि इस इलाके में बहुत अच्छी मात्रा में हवा चलती है, तो यहां से हम पवन ऊर्जा बना सकते हैं। और यहां पर आप लोग क्या देखते हैं कि यहां पर बहुत ज्यादा मात्रा में सूरज की रोशनी भी है, तो यहां से हम लोग सौर ऊर्जा की भी प्राप्ति कर सकते हैं, है ना। हमारे पास ये संसाधन मौजूद हैं, लेकिन वर्तमान में अभी हाल फिलहाल में हम इसका प्रयोग नहीं कर रहे हैं, भविष्य में हम आगे इसका प्रयोग कर सकते हैं। संभावी संसाधन का मतलब हुआ कि किसी देश के अंदर ऐसे संसाधन जो वहां पर मौजूद तो हैं लेकिन अभी वर्तमान समय में उसका प्रयोग नहीं हो रहा है, भविष्य में इसके प्रयोग होने की संभावना होगी, ऐसे संसाधनों को हम लोग संभाव्य संसाधन कहते हैं। और एग्जाम्पल के तौर पर हमने गुजरात और राजस्थान का एग्जाम्पल आपके सामने पेश किया।
ठीक है दोस्तों, तो संभावित संसाधनों को हमने पढ़ा, बढ़ते हैं आगे। अब आपके साथ डिस्कस करते हैं भंडार। ये भी एक संसाधन का प्रकार होता है। क्या है दोस्तों, ये जो भंडार है ये भी आपका संसाधन का ही एक प्रकार होता है। तो भंडार क्या है, भंडार से क्या तात्पर्य है, है ना, इसको हम लोग समझते हैं। ये भी संसाधन का आपको एक प्रकार दिखता है। बहुत अच्छा सवाल बनता है पेपर में, इसको डिस्कस करते हैं, है ना। आप क्या देखें कि हमारे आसपास कुछ ऐसे संसाधन होते हैं, हमारे आसपास कुछ ऐसे संसाधन हैं जिनका आप क्या देखते हैं कि जिनका प्रयोग हम लोग नहीं कर पा रहे हैं। और प्रयोग क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्योंकि भाई इसको प्रयोग करने के लिए ना हमारे पास तकनीक नहीं है, हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है, हमारे पास मशीन नहीं है, है ना। हमारे पास कुछ ऐसे संसाधन हैं जिनका प्रयोग हम करना तो चाहते हैं मगर हम इनका प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं। और क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि हमारे पास इन संसाधनों को प्रयोग करने की मशीनें नहीं है भाई, इनको प्रयोग में लाने के लिए हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है। कुछ ऐसे संसाधन हैं, चलिए देखते हैं दोस्तों। जैसे आप और ऐसे ही संसाधनों को हम लोग क्या कहते हैं, ऐसे ही संसाधनों को हम लोग भंडार के तौर पर रखते हैं। भंडार का तौर का मतलब क्या है कि भाई हमने जमा कर रखा है, हमने संभाल के रख रखा है, हम भविष्य में प्रयोग कर लेंगे, जब हमारे पास मशीनें हम बना लेंगे ना तब हम इसका प्रयोग करेंगे। जैसे आप देखें कि हमारे पास पानी है और पानी के अंदर हमें क्या दिखता है दोस्तों, पानी के अंदर हमें दिखता है हाइड्रोजन। दिखता है कि नहीं दिखता? जी हाँ। और हाइड्रोजन को हम ईंधन के तौर पर प्रयोग में ला सकते हैं और इससे फिर अपनी गाड़ियां चला सकते हैं। हमारे पास ये संसाधन है, लेकिन पानी से हाइड्रोजन को अलग करने की जो पद्धति है, तकनीक है, उसका अभी तक हम लोग क्या नहीं कर पाए, उसका अभी तक हम लोग निर्माण नहीं कर पाए। तो इसी वजह से इस संसाधन को हम लोगों ने क्या करा है, जमा करा हुआ भंडार के तौर पर, इसको भंडार की कैटेगरी में रखा जाता है। तो भंडार संसाधन ऐसे संसाधन हैं जो हमारे आसपास मौजूद हैं, हम इनका प्रयोग करना चाहते हैं, अपितु हम इनका प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि इनको प्रयोग में लाने के लिए हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है और इसीलिए हमने इनको जमा करा हुआ है। और जब भविष्य में कभी टेक्नोलॉजी आएगी तो हम लोग इसका प्रयोग कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो इसे हम लोग कहते हैं भंडार संसाधन। तो अभी हमारे पास हाइड्रोजन ईंधन को प्रयोग में लाने की टेक्नोलॉजी नहीं है, जब भविष्य में आएगी तो इसको कर लेंगे। ठीक है, तो ये हमारा कहलाता है भंडार संसाधन। अब यहां से बढ़ेंगे आगे। एक बहुत ही अच्छा सवाल आपके पेपर में इस चैप्टर से पूछा जाता है और आप लोगों ने क्लास नाइन्थ में भी शायद इस सवाल को बहुत ही ज्यादा बार देखा होगा दोस्तों। सवाल आपके सामने लिखा हुआ है, लिखा है कि सतत पोषणीय विकास से आप लोग क्या समझते हैं। अब यहां पर एक बहुत ही अच्छा सवाल आपके सामने रखा गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, विकास, है ना। विकास का मतलब क्या होता है? सर विकास हमारे बड़े वाले अंकल का नाम है। <laughs> दोस्त की वो वाला विकास नहीं है, ठीक है जी। चलिए विकास के अर्थ को समझने की कोशिश करते हैं कि विकास से क्या तात्पर्य है।
विकास का मतलब होता है किसी चीज का बेहतर होना। क्या होता है दोस्तों? बेहतर होना, ठीक है। मान लीजिए कि आपकी क्लास नाइन्थ में नब्बे प्रतिशत नंबर आए और क्लास टेंथ के अंदर आपके सौ प्रतिशत नंबर आ गए, तो आप कहेंगे कि सर विकास किया है हमने, है ना। तो दोस्त यहां पर अगर हम लोग समझने की कोशिश करें, विकास का मतलब होता है डेवलपमेंट। अगर हम इसको इंग्लिश में समझें, किसी भी चीज का बेहतर होना, उसका अच्छा रूप आना, उसी को हम लोग विकास कहते हैं। अब यहां पर पूछा जा रहा है सतत पोषणीय विकास, भाई ये क्या चीज है, समझते हैं चलिए, है ना। सतत पोषणीय विकास का मतलब होता है दोस्तों कि आप अगर अपना विकास करना चाहते हैं, अगर आप अपने आप को बेहतर करना चाहते हैं, आप बेहतर करना चाहते हैं ना, बेहतर करो, लेकिन आप अपने आसपास मौजूद जो पर्यावरण है उसको नुकसान मत पहुंचाओ। इसका मतलब क्या हुआ, आप देखते हैं कि भैया हमारे पास जंग, हमारे पास क्या है दोस्तों, आप देखते हैं कि हमारे पास जंगल है और मनुष्य को घर बनाने हैं, क्योंकि अगर सब घर में रहेंगे तो सबका जीवन बेहतर होगा, है ना। हमें फैक्ट्रियां चाहिए, हमारे पास जंगल है, जंगलों को हटाकर क्या हम लोग वहां पर फैक्ट्रियां लगा सकते हैं? जंगलों को हटाकर क्या हम लोग वहां पर घरों को बसा सकते हैं? भाई इसको हम लोग विकास नहीं कहेंगे। सतत पोषणीय विकास आपका ये कहता है कि अगर आपको विकास करना है तो आप क्या करें, आप ना मुख्य तौर पर क्या करें, आप पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाएं, है ना। ऐसा विकास जिसमें क्या किया जाता है, जिसमें पर्यावरण का ध्यान रखा जाता है और जो आगे की चीजें सोची जाती हैं कि हम अपने संसाधनों को आने वाली जनरेशंस को दो, आने वाली जनरेशंस को दें, ऐसे संसाधनों को हम लोग क्या कहते हैं, ऐसे संसाधनों को हम लोग सतत पोषणीय विकास के तौर पर पुकारते हैं, है ना। कि मान लीजिए कि हमारे पास जंगल है और हमने जंगल के अंदर सब पेड़ों को काट दिया और उसके बाद यहां पर बिल्डिंगें खड़ी कर दी। इसके 10 साल बाद आप क्या देखते हैं कि अब हमारी जो आने वाली जनरेशन है उसके, उनके लिए तो कोई संसाधन बचा ही नहीं, उनके लिए कोई पेड़ पौधे बचे ही नहीं। तो ये विकास का एक गलत रूप है। सतत पोषणीय विकास विकास को करने की ऐसी बात कहता है कि जिसमें आपके पास जो संसाधन है उनको आप सही तरीके से प्रयोग में लाएं, पर्यावरण को नुकसान ना रखें और जो आपकी आने वाली पीढ़ी है, भविष्य की जो आपकी आने वाली पीढ़ी है, उनको आप सही से क्या दे सकें, इन संसाधनों को दे सकें। इस प्रकार के विकास को ही हम लोग सतत पोषणीय विकास कहते हैं, ठीक है। तो अगर आपको घर बनाने हैं तो जंगल में ऐसे जगहों पे घर बनाओ जहां पर बेकार पेड़ हैं, जो हरे भरे पेड़ हैं उनको ना काटो। इसी को ही सतत पोषणीय विकास के तौर पर जाना गया, ठीक है दोस्तों। बढ़ेगी अगले सवाल की तरफ। एक बहुत ही तड़कता भड़कता जोशीला बहुत ही प्यारा सा सवाल आपके सामने आ रहा है। सवाल लिखा हुआ है, भारत में संसाधन नियोजन के मुख्य बिंदु क्या हैं? अब एक बच्चा उठेगा पूछेगा कि सर जी नियोजन का मतलब क्या होता है। चलिए दोस्तों नियोजन के मतलब को सबसे पहले समझते हैं। नियोजन को अगर हम लोग देखें तो नियोजन ये जो शब्द है ये योजना से बना है और योजना का मतलब क्या होता है दोस्तों, प्लानिंग। क्या मतलब होता है भैया, प्लानिंग, ठीक है।
आप लोग प्लान करते हैं, है ना, प्लान बनाते हैं, आप प्लान के हिसाब से अपनी पढ़ाई को करते हैं। तो हमारे देश के अंदर भी आप देखें कि बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के संसाधन मौजूद हैं और हमारे देश के अंदर क्या किया जाता है, जो हमारे देश की सरकार है वो इन संसाधनों के को प्रयोग में लाने के लिए एक प्लान, प्लान बनाती है। संसाधन नियोजन का मतलब क्या हुआ, संसाधनों को प्रयोग में लाने की योजना कि कैसे हम देश के अंदर मौजूद जो हमारे सभी संसाधन हैं वो सब लोगों तक पहुंच सकें, है ना। तो इसके लिए देश के अंदर क्या किया जाता है, देश के अंदर जो हमारी सरकार है वो मुख्य तौर पर संसाधन नियोजन करती है। अब संसाधन नियोजन को करने के क्या तरीके हैं इसको हम लोग देखते हैं कि हमारे प्यारे भारत के अंदर संसाधन नियोजन को करने के क्या तरीके हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं दोस्तों कि भारत प्यारे देश के अंदर हम लोग मुख्य तौर पर क्या करते हैं, सबसे पहले उन सभी इलाकों के, उन सभी इलाकों को पहचानते हैं जहां पर हमें अलग-अलग प्रकार के संसाधन दिखे। सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें एक तालिका बनानी होगी। देश की सरकार मुख्य तौर पर यही करती है। सबसे पहले हम लोग देश का मानचित्र देखते हैं और देश के मानचित्र में हम लोग क्या देखते हैं कि भाई जम्मू कश्मीर में मिलते हैं सेब। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि भाई हमें केरल में क्या मिलते हैं, हमें मिलते हैं तटीय हमारे जितने भी जीव जंतु होते हैं। उसी के साथ हम लोग देखते हैं कि दोस्तों मुख्य तौर पर हमें महाराष्ट्र के अंदर मिलते हैं अलग-अलग प्रकार के अंगूर, आम, है ना जी। तो यहां पर हम लोग मुख्य तौर पर क्या करते हैं कि जब भी, क्योंकि हमें अब इन सभी संसाधनों को सभी पूरे इलाकों में पहुंचाना है देश के, तो इसके लिए क्या किया जाता है, एक तरीका है। सबसे पहले तरीका होता है कि आप देश के मानचित्र को देखते हैं, देश के मानचित्र में अलग-अलग इलाकों में जो अलग-अलग संसाधन है उनको लेकर एक तालिका, एक लिस्ट बनाई जाती है, ठीक है जी, तालिका बनाई जाती है। उसके बाद क्या किया जाता है, उसके बाद हम लोग सो-, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इन संसाधनों को प्रयोग में लाने के लिए टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हैं कि हमारे पास अलग-अलग संसाधन है, अब इन अलग-अलग संसाधनों को प्रयोग में कैसे लाएं, इसके लिए टेक्नोलॉजी को बनाने की कोशिश की जाती है, मशीनों को बनाने की कोशिश की जाती है। और ये संसाधन नियोजन का दूसरा तरीका होता है, है ना। और उसके बाद क्या किया जाता है, उसके पास मुख-, उसके बाद मुख्य तौर पर क्या किया जाता है, उसके बाद जो अलग-अलग आपकी सरकारें होती हैं वो आपस में तालमेल बिठाती हैं। जो आपकी केंद्र सरकार हुई, जो आपकी राज्य सरकारें हुई, ये आपस में एक दूसरे के साथ मिलती हैं और एक दूसरे के साथ मिलकर देश के अंदर मौजूद हर संसाधन को हर व्यक्ति तक पहुंचाने की कोशिश करती है। तो भारत में संसाधन नियोजन के ये तीन रूप हैं। सबसे पहले देश के मानचित्र को देखा, उसके बाद देश के अलग-अलग इलाकों में कौन-कौन से संसाधन है इसको लेकर एक तालिका बनाई, एक टेबल बनाई। उसके बाद हम लोगों ने उन संसाधनों को प्रयोग में लाने के लिए मुख्य तौर पर क्या किया, टेक्नोलॉजी पर काम किया। और उसके बाद जो आपकी अलग-अलग सरकारें हैं, अलग-अलग संस्थाएं हैं, वो मिलकर एक दूसरे के साथ काम करती हैं ताकि देश का हर व्यक्ति हर प्रकार के संसाधन को प्राप्त कर सके। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं प्यारे मित्रों, हो जाइए तैयार, आपके सामने आ रहा है एक और प्यारा सा सवाल।
सवाल लिखा है कि संसाधनों का संरक्षण क्यों जरूरी है। संरक्षण को अगर हम लोग समझने की कोशिश करें तो संरक्षण को साधारण भाषा में हम लोग कहते हैं बचाव। भाई मनुष्य ना बहुत लालची है, आप और हम और हमारे पूर्वज और आज के समय में भी हम सभी लोग लालची हैं, है ना। और आपको बचपन में याद होगा, आप लोगों ने कहीं ना कहीं वो वाली कहानी सुनी होगी कि एक मुर्गी थी और वो मुर्गी रोजाना एक सोने का अंडा देती थी। वो आदमी लालची था, उसे लगा कि रोजाना एक सोने का अंडा आ रहा है, क्यों ना मैं मछली जो मुर्गी है उसका पेट पेट फाड़कर सारे ही अंडे निकाल लूं। तो ये जो लालच की प्रवृत्ति है ना, ये मनुष्य के साथ हमेशा से रही है और इसी प्रवृत्ति की वजह से हमने अपने संसाधनों को अंधाधुंध तरीके से प्रयोग में किया, है ना। हमने पूरे पूरे पेड़ों को और जंगलों को समाप्त कर दिया, हमने समुद्र को क्या कर दिया, बर्बाद कर दिया, हमने अपने पहाड़ों को पूरे तौर पर कमजोर कर दिया। तो मनुष्य के लालच ने संसाधनों को बहुत ज्यादा तेजी से क्या किया है, प्रदूषित किया है, उनको खत्म किया है। और अब इसी वजह से हमें संसाधनों के बचाव की जरूरत है, हमें संसाधनों के क्या है, संरक्षण की जरूरत है। ठीक है दोस्तों, अब संसाधन हमें संरक्षण करने की जरूरत ही क्यों है? क्योंकि भैया जैसे हमने आपको बताया कि हमारी पृथ्वी पर जितने भी संसाधन मौजूद हैं ये सीमित मात्रा में है, अनलिमिटेड नहीं है भाई, ऐसा नहीं है। एक ना एक दिन आप क्या देखते हैं कि हमारे ये संसाधन कभी ना कभी खत्म हो जाएंगे। हमारी जमीन के अंदर मौजूद जो हमारे पेट्रोलियम है, कोयला है, है ना, आ, हमारा सोना चांदी, अलग अलग प्रकार के जो संसाधन है, एक ना एक दिन ये खत्म हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। और इसीलिए हमें क्या है दोस्तों, हमने इनका शुरुआत में अंधाधुंध तरीके से प्रयोग किया बिना सोचे समझे, लेकिन अब हमें क्या करना होगा, सोचकर सोचकर अच्छे तरीके से समझकर क्या करना होगा, हमें इनका प्रयोग करना होगा, और ताकि हमारी जो आने वाली पीढ़ियां हैं उनको हम इसका प्रयोग करने का अवसर दे सकें। तो संसाधन संरक्षण क्यों जरूरी है? क्योंकि मनुष्य ने शुरुआत में अंधाधुंध तरीके से इसका प्रयोग किया और अब ये सीमित मात्रा में है, और हम ये नहीं चाहते कि हमारी आने वाली पीढ़ियां, हमारे आने वाली जनरेशंस संसाधनों के अभाव में रहे, फिर तो दुनिया ही समाप्त हो जाएगी। तो इसीलिए हमें संसाधनों के बचाव की बहुत जबरदस्त मात्रा में जरूरत है, क्योंकि अगर ये संसाधन हमारे पास मौजूद नहीं रहेंगे तो हमारा भविष्य अस्तित्व ही नहीं रहेगा, हमारा अस्तित्व ही खतरे में पड़ जाएगा और पृथ्वी आपको समाप्त होती हुई दिखेगी। तो इन सभी वजह से दोस्तों हमें संसाधन के संरक्षण की जरूरत है, बचाओ संसाधनों को बचाओ। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं आगे। अगला सवाल आपके सामने रखा जा रहा है और आपके पेपर के संदर्भ में यह सवाल बहुत ज्यादा महत्वपूर्णता रखता है, क्योंकि आपके पेपर में यह सवाल बहुत ज्यादा बार पूछा गया है। सवाल आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है आपको, लिखा है कि भू संसाधन के तौर पर पहाड़ पर टिप्पणी करें। भाई ये भू संसाधन का मतलब क्या होता है? भू का मतलब क्या होता है? भू का मतलब होता है भूमि। सर भूमि हमारी क्लास में पढ़ती है, रोल नंबर सोलह, वो वाली भूमि नहीं दोस्त, भूमि का मतलब होता है जमीन। भूमि का मतलब होता है, आप क्या देखते हैं, जमीन। ठीक है, अब ये जो ज़मीन है जिस पर आप और मैं चलते हैं, दौड़ते हैं, अपनी गाड़ियों को दौड़ाते हैं, है ना, आप क्या देखते हैं कि ये भी एक प्रकार का संसाधन है, क्योंकि हमारी बहुत सारी ज़रूरतें इस ज़मीन पर ही, इस भूमि पर ही पूरी हो रही हैं। अब आपसे पेपर में ये सवाल पूछा जाता रहा है कि हमारे जो भू संसाधन है, एक पहाड़ के तौर पर इसकी टिप्पणी कीजिए। एक अच्छा सवाल है, इसके अर्थ को और इसके आंसर को हम लोग चलिए समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है जी। अगर हम लोग देखें कि भारत के संदर्भ में, अगर हम लोग हमारे प्यारे भारत के संदर्भ में देखें कि हमारे पास जितनी भी टोटल भूमि है उसका लगभग 30% जो है वो हमें पहाड़ों के रूप में दिखता है। तो भारत का लगभग, हमारे भारत की जितनी भी आपको भूमि दिखती है क्षेत्रफल के अंतर्गत, आप देखते हैं कि उसके लगभग 30% जो भाग है वो पहाड़ों के रूप में हमारे देश में मौजूद है। अच्छा, पहाड़ जो है ना वो बहुत सारी जरूरतों को हमारे लिए पूरा करते हैं। जैसे आप देखते हैं कि भारत की अधिकतर जो बड़ी-बड़ी नदियां हैं, आप हमारी गंगा नदी को देखें, आप यमुना नदी को देखें, है ना, आप देखते हैं कि जो हमारी सिंधु नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी है, ये सारी नदियां आपको पहाड़ों से, हिमालय के पहाड़ों से ही निकलती हुई दिखती हैं। आप देखते हैं कि ये जो हमारी पहाड़ हैं, है ना, ये क्या करते हैं, ये ये नदियों को पैदा करने की कोशिश करते हैं। यहीं से आप देखते हैं कि पहाड़ों के कारण ही मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि नदियों का उद्गम होता है, नदियों की उत्पत्ति होती है। और इन पहाड़ों में जो बर्फ है, इसी बर्फ की वजह से 12 महीने, बारहमासी का मतलब हुआ कि साल के 12 महीने इन नदियों में पानी होता है। तो भाई अगर पहाड़ ना हो, पहाड़ पे बर्फ ना हो, तो ये नदियां आपको सूखी हुई दिखेंगी, है ना। तो भारत की कुल भूमि का लगभग 30% पहाड़ है। इन पहाड़ों से नदियां निकलती हैं और उसी के साथ हम देखते हैं कि इन नदियों में जो पानी है वो पहाड़ पर मौजूद बर्फ की वजह से, और इसीलिए ये नदियां बारहमासी पानी से आपको दिखता है कि मजबूत रहती हैं। और उसी के साथ साथ हम देखें कि ये जो नदियां हैं ना, ये बहुत ज़्यादा मिट्टी जो होता है उपजाऊ मिट्टी को पैदा करती हैं और इन्हीं की वजह से फिर मैदानी इलाकों का निर्माण होता है। जब ये पहाड़ों से नीचे आती हैं तो पहाड़ों से जब ये नीचे आती हैं तो ये क्या करती हैं, मैदानी इलाकों में आ जाने के बाद मुख्य तौर पर क्या करती हैं, मैदानी इलाकों में आ जाने के बाद जो अपने साथ गाद लाती हैं, गाद का मतलब क्या हुआ दोस्तों, जो कीचड़ लाती हैं वो मैदानी इलाकों में जम जाती है और फिर यहीं पर अलग अलग प्रकार की मिट्टी बनती है, है ना, और ये मिट्टी बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है। तो पहाड़ों के तौर पर अगर हम लोग देखें तो पहाड़ हमारे भूमि के तौर पर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इससे हम लोग क्या कर रहे हैं, पानी की प्राप्ति कर रहे हैं, उपजाऊ मिट्टी की प्राप्ति कर रहे हैं और इस इस मिट्टी का प्रयोग हम लोग खेतों की सिंचाई के लिए करते हैं, है ना, और नदियों का पानी तो हम लोग पीते ही हैं। तो भूमि संसाधन एक पहाड़ के तौर पर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब हम लोग डिस्कशन करेंगे इसी चैप्टर का एक और बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों आपके सामने रखा जा रहा है कि भू संसाधन, है ना, जमीन एक संसाधन के तौर पर, भूमि एक संसाधन के तौर पर मैदान पर टिप्पणी कीजिए, है ना, मैदान पर टिप्पणी कीजिए। हमने पहाड़ पर तो टिप्पणी कर ली, अब मैदानी भाग में इसकी क्या मौजूदगी है, भारत में कितना क्षेत्र मैदानी इलाका है और यहाँ पर किस किस प्रकार की चीजें हमें दिख जाती हैं, वो आपसे पूछा जा रहा है। तो देखते हैं दोस्तों आंसर कुछ इस तरीके से कि भारत की जितनी भी, भारत की हमारी जो टोटल भूमि है, है ना, उसका 43% जो भाग है वो मैदान के रूप में हमें दिखता है, है ना।
और उसी के अंतर्गत हम लोग देखें कि मैदान की जो अधिकतर भाग है ये कैसा होता है, ये समतल होता है। समतल का मतलब भैया फ्लैट होता है, एकदम सपाट होता है। पहाड़ों के अंदर तो आपको ऊबड़ खाबड़ रास्ते दिखते हैं, चट्टाने दिखती हैं, लेकिन मैदानी इलाका मैदानी कहलाता है क्योंकि यहाँ पर एकदम समतल सपाट क्षेत्र होता है। और समतल सपाट क्षेत्र होने की वजह से यहाँ पर ज़्यादा आर्थिक क्रियाएं की जाती हैं, ज़्यादा फैक्ट्रियां आपको मैदानी इलाकों में दिखती हैं, स्कूल, कॉलेजेस, अलग अलग प्रकार के संस्थान, लोग मैदानी इलाकों में ही ज़्यादा बसते हैं। और उसी के साथ साथ हम लोग देखते हैं कि मैदानी क्षेत्र में बहुत ज़्यादा मात्रा में आप लोग क्या देखते हैं कि खेती बाड़ी की जाती है, फैक्ट्रियों को लगाया जाता है। तो और यहाँ पर जो खेती होती है इसी वजह से आप लोग देखते हैं कि इन्हीं मैदानी क्षेत्रों में हमें ज़्यादा घनी आबादी दिखती है। आप यूपी को देखें, बिहार को देखें, दिल्ली को देखें, राजस्थान को देखें, मध्य प्रदेश को देखें, सभी मैदानी इलाके हैं और इन सभी मैदानी इलाकों में आप अच्छी मात्रा में खेती होते हुए देखते हैं और इसी वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में घनी आबादी भी मौजूद है। तो एक भू संसाधन के तौर पर मैदान पर टिप्पणी हमने इस तरीके से देखा। और क्योंकि यहाँ पर ज़मीन समतल होती है इसी वजह से यहाँ पर बिजनेस करना आसान होता है और इसी वजह से आप देखते हैं कि हमारे मैदानी इलाकों में बहुत ज़्यादा मात्रा में हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, हम लोग अपने कारखानों को, फैक्ट्रियों को, अलग अलग प्रकार के संस्थानों को लगाते हैं। <clears throat> बढ़े आगे। अब अगला सवाल है और ये बहुत ही अच्छा सवाल है, आपके पेपर के परिपेक्ष में, आपके पेपर के कौन के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्णता रखता है। और पेपर में ना ये सवाल सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। सर आप सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण कह रहे हैं? जी हाँ, क्योंकि अगर आप लोग देखें कि अब तक के जो हमारे क्वेश्चंस रहे थे दोस्तों, है ना, वो लघु उत्तरीय प्रश्न रहे थे। यहां से ये जो सवाल आपके सामने आ रहा है ये एक लॉन्ग क्वेश्चन होगा और ये सवाल बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए भारत के अंदर हम लोग क्या देखते हैं दोस्तों, भारत के अंदर हम लोग अलग अलग प्रकार की अपनी मिट्टी को देखते हैं, है ना। इसे हम मिट्टी भी कहते हैं, इसे हम मृदा भी कहते हैं, तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। हम लोग इसे मृदा भी कहते हैं और मिट्टी भी कहते हैं, एक ही चीज के दो है नाम। भारत में अलग अलग प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। ये कहाँ पर पाई जाती हैं, आ, ये कितनी उपजाऊ हैं, इनके क्या क्या नाम हैं, इनके अंदर क्या क्या विशेषताएं हैं, इसकी पूरी कहानी को हम लोग देखने वाले हैं। चलिए दोस्तों करते हैं अपने इस सवाल को शुरू। देखिए सबसे पहले अगर हम लोग देखें कि भारत में ना उच्चवाचव के आधार पर, उच्चवाचव का मतलब क्या हुआ, ऊंचाई, है ना। कहीं पर हमें पहाड़ दिखते हैं, कहीं पर हमें मैदानी इलाके दिखते हैं, कहीं पर हमें समुद्र का किनारा दिखता है, है ना, कहीं पर हमें क्या दिखता है, द्वीप समूह दिखते हैं, कहीं पर बहुत ज्यादा गर्मी है, कहीं पर बहुत ज्यादा ठंड है। तो भारत में आप क्या देखते हैं कि ऊंचाई के आधार पर, जलवायु, सर्दी गर्मी के आधार पर हम क्या देखते हैं कि हमारे भारत में अलग अलग प्रकार की, आपको अलग अलग प्रकार की मिट्टियां दिख जाती हैं, है ना। कहीं पर ज्यादा गर्मी है, कहीं पर कम गर्मी है, कहीं पर ज्यादा ऊंचाई है, कहीं पर एकदम समतल मैदान है। तो इसी वजह से पूरे भारत में एक जैसी मिट्टी हमें नहीं दिखती है, अलग अलग इलाकों में अलग अलग मिट्टियां हमें दिखती हैं। तो सबसे पहली और सबसे महत्वपूर्ण जो हमारी मिट्टी होती है दोस्तों, उसे हम लोग कहते हैं जलोढ़ मृदा। क्या कहा जाता है इसको भैया? इसको कहा जाता है जलोढ़ मृदा, है ना।
और ये जो जलोढ़ मृदा है ये मुख्य तौर पर हमें उत्तरी मैदान, उत्तरी मैदान का मतलब क्या हुआ, अगर हम लोग इसे देखें कि ये अगर आपको अगर मैं मानचित्र के तौर पर दिखाना चाहूं ये कि ये हमारा क्या है दोस्तों, ये हमारा हिमालय का क्षेत्र है। यहीं से क्या होता है दोस्तों, आप देखते हैं कि नदियां बहती हैं और ये नदियां क्या करती हैं, जब मैदानी इलाकों में आती हैं, है ना। मैं आपको मानचित्र के जरिए समझाने की कोशिश करता हूं, चलिए इसको करते हैं गायब। देखिए दोस्तों, आप क्या देखते हैं कि ये अगर हमारा हिमालय पर्वत हुआ और इसी हिमालय पर्वत से आप लोग क्या देखते हैं, इसी हिमालय पर्वत से आप देखते हैं कि नदी बह रही है। और जब ये नदी बहती है तो ये अपने साथ क्या करती है, बहुत ज्यादा पानी और बहुत ज्यादा कीचड़ या फिर गाद लेकर आती है। और ये जो कीचड़ और गाद जब होता है, जब ये मैदानी इलाकों में आता है तो मैदानी इलाकों में पानी तो आगे चला जाता है, पानी आगे बह जाता है। ये जो कीचड़ और गाद होती है, है ना, ये जो कीचड़ होती है या फिर ये जो गाद होती है वो इस मैदानी इलाके में जम जाती है। और यही मैदानी इलाके में जो ये गाद जमा हुई होती है, इसी को हम लोग जलोढ़ मृदा के तौर पर जानते हैं, है ना। तो भारत में जो हमारा उत्तरी मैदान है, हमारा यूपी हुआ, बिहार हुआ, राजस्थान हुआ, दिल्ली हुआ, ये जो हमारे सारे क्षेत्र हैं, ये सारे क्या हैं, जलोढ़ मृदा यहाँ पर अधिक मात्रा में हमें दिखती है। ठीक है दोस्तों, तो इसको हमने अच्छे तरीके से आपके सामने प्रस्तुत किया। हम देखते हैं कि तीन बड़ी नदियां, हमारी सिंधु नदी हुई, हमारी गंगा नदी हुई, हमारी ब्रह्मपुत्र नदी हुई, भैया हिमालय से निकलती हैं और हिमालय से निकलते हुए जब ये मैदानी इलाकों में आती हैं तो पानी तो आगे चला जाता है, यहाँ की जो कीचड़ गाद होती है वो इसी इलाके में जम जाती है और जमने के बाद फिर ये जलोढ़ मिट्टी बनती है। और ये जो जलोढ़ मिट्टी होती है इसी निक्षेपों से, है ना, निक्षेप मतलब जो अवशिष्ट पदार्थ होते हैं, बचे बचा बचा हुआ जो आपको दिखता है उसी से जलोढ़ मिट्टी बनती है। अच्छा, जलोढ़ मिट्टी ना बहुत ज्यादा क्या होती है दोस्तों, ये हद से ज्यादा उपजाऊ होती है। इसीलिए तो आप देखते हैं कि पंजाब में, हरियाणा में इतना ज्यादा जो गेहूं चावल उगाया जा रहा है, क्यों उगाया जा रहा है? क्योंकि वहां पर जलोढ़ मिट्टी हमें बहुत ज्यादा मिल, मिलती है। तो जलोढ़ मिट्टी के अंदर हम लोग क्या देखते हैं कि यहाँ पर आ, सिल्ट की उपस्थिति होती है, इसमें रेत भी हमें दिखता है, है ना, और बहुत अच्छे अनुपात में इन सभी चीजों की उपस्थिति होती है। तो सिल्ट भी है, रेत भी है, पानी की भी बहुत ज्यादा अच्छी इसमें उपस्थिति होती है और इसीलिए ये बहुत ज्यादा उपजाऊ होती है। इसीलिए आप लोग देखें कि ये बहुत ज्यादा उपजाऊ होती है। और उसी के साथ साथ हम देखते हैं कि इसमें पोटाश, फास्फोरस और चूना भी मौजूद होता है। और ये जो हमारा जलोढ़ मृदा वाला पूरा का पूरा क्षेत्र है, ये जो हमारा पूरा का पूरा जलोढ़ मृदा वाला क्षेत्र है, है ना, इसमें आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये जो हमारा पूरा जलोढ़ मृदा वाला क्षेत्र है, इसके अंदर हम लोग चावल उगाते हैं, गेहूं उगाते हैं, दलहन की जो हमारी फसलें होती हैं उसको प्रयोग में लाते हैं। तो जलोढ़ मृदा बहुत ज्यादा उपजाऊ है। जलोढ़ मृदा के अंदर हम लोग पोटाश को देखते हैं, चूना को देखते हैं, रेत को देखते हैं, सिल्क को देखते हैं। ये बहुत ज़्यादा उपजाऊ है। इसमें चावल को, गेहूं को और दालों को बहुत ज़्यादा मात्रा में उगाया जाता है। हमारा पंजाब, हरियाणा, यूपी, बिहार, ये सभी जलोढ़ मृदा वाले इलाके कहलाते हैं। ठीक है, अब भारत में दूसरी एक और बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हमारी मृदा कहलाती है, इसे क्या कहते हैं दोस्तों? इसे हम लोग कहते हैं काली मृदा। क्या कहा जाता है इसे? काली मृदा।
है ना। क्या है दोस्तों, इसे हम लोग किस नाम से पुकारते हैं? इसे हम लोग कहते हैं काली मृदा। और काली मृदा को काली मृदा क्यों कहा जाता है? अरे भैया इसका रंग ही है काला, देख लीजिए, दिख रही है ना एकदम काली कलूटी। <laughs> जी हाँ, तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो काली मिट्टी को काली मिट्टी क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसका रंग ही काला है। और इसको एक नाम से और पुकारते हैं दोस्तों, इसको हम लोग एक और नाम से आप सभी के सामने इसको देख रहे हैं, इसको रेगड़ मृदा के नाम से भी पुकारा जाता है। ठीक है जी, तो यहाँ पर हमने देखा कि काली मिट्टी जो है उसका रंग ही काला है, इसी वजह से इसे काली मिट्टी कहा जाता है और इसको रेगड़ मिट्टी के तौर पर भी हमें पुकारते हैं। काली मिट्टी जो है वो मुख्य तौर पर हम क्या देखते हैं दोस्तों कि ये कपास की खेती के लिए, कपास जानते हैं आप, कपास जिसे हम लोग रुई कहते हैं, इसकी खेती के लिए बहुत ज्यादा मशहूर होती है, है ना। तो काली मृदा वाला जो हमारा क्षेत्र है, चलिए हम आपको दिखाते हैं। मुख्य तौर पर हमारा महाराष्ट्र का इलाका हुआ, ये जो सारा का सारा क्षेत्र है यहाँ पर हमें काली मिट्टी दिखती है। तो महाराष्ट्र हुआ, उसी के साथ साथ हम लोग देखते हैं कि गुजरात हुआ, है ना, छत्तीसगढ़ हुआ, इन सभी क्षेत्रों में हम लोग काली मिट्टी को देखते हैं। काली मिट्टी भारत की एक महत्वपूर्ण मिट्टी है, ये इसका रंग काला होता है, इसे रेगड़ मिट्टी के तौर पर भी जाना जाता है। इसमें बहुत अच्छी मात्रा में कपास की खेती की जाती है, है ना। और आप देखते हैं कि ये जो हमारी काली मिट्टी है हमें दक्कन के पठार, दक्कन का पठार मतलब ये जो हमारा दक्षिण भारत का जो क्षेत्र है यहाँ पर हमें ज्यादा मात्रा में दिखती है। तो महाराष्ट्र हुआ, गुजरात हुआ, इन क्षेत्रों के अंदर हम लोग क्या देखते हैं, काली मिट्टी की बहुत ज्यादा मात्रा में उपस्थिति देखते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आगे, अगले सवाल की तरफ आप सभी को लेके चलते हैं। और तो भारत के अंदर मुख्य तौर पर हमारा महाराष्ट्र हुआ, सौराष्ट्र हुआ, मध्य प्रदेश हुआ, गुजरात हुआ, छत्तीसगढ़ हुआ, इन इलाकों में काली मिट्टी की उपस्थिति दिखती है। और इसमें सबसे ज्यादा मात्रा में आप क्या देखते हैं कि कपास को उगाया जाता है। बढ़ते हैं आगे, ठीक है ना, बढ़ते हैं आगे। कुछ ये चीज पीछे छोटी थी, हाँ, इसके अंदर एक और चीज देख लीजिए कि दोस्तों इसके अंदर कैल्शियम की मौजूदगी होती है, कैल्शियम कार्बोनेट की, मैग्नीशियम की मौजूदगी होती है और चूना पत्थर भी इसमें मौजूद होता है। और इसी वजह से आप देखते हैं कि ये आ, कपास के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है, बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है, कपास के लिए इसको प्रयोग में लाया जाता है। अगला सवाल है, भारत में तीसरी प्रकार की जो मिट्टी है, नाम से ही देख लीजिए दोस्तों आप इसको पहचान पाएंगे, लिखा है लाल और पीली मिट्टी। ठीक है, तो भारत में पाई जाने वाली ये हमारी तीसरी मृदा होती है, तीसरी मिट्टी होती है जिसे हम लोग कहते हैं लाल और पीली मिट्टी। आप देखते हैं कि इस मृदा में जो लोहे के कण होते हैं, इस मिट्टी के अंदर ना लोहे के कण मिल जाते हैं, अवशेष मिल जाते हैं, और इसी वजह से इसका रंग लाल हो जाता है, है ना। तो लाल मिट्टी, आप जो लाल मिट्टी को लाल मिट्टी क्यों कहते हैं? क्योंकि भैया इसके अंदर ना लोहे की उपस्थिति होती है। क्या होता है, इसके अंदर लोहे की उपस्थिति होती है। और जब इसी मिट्टी के अंदर पानी ज्यादा मिल जाता है, इसमें अगर पानी की ज्यादा मौजूदगी हो जाती है तो इसका रंग पीला बन जाता है, है ना। तो लाल मिट्टी और पीली मिट्टी भारत में पाई जाने वाली एक और प्रकार की मिट्टी है। लाल मिट्टी के अंदर लोहे की मात्रा ज्यादा होती है और पीली मिट्टी के अंदर लोहे के साथ साथ पानी की भी मौजूदगी होती है, जिसकी वजह से वो अपना रंग पीला परिवर्तित कर लेती है।
हम देखें कि ये जो आपकी लाल और पीली मिट्टी है ये हमें कहां पर दिखती है? उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य जो हमारे गंगा के क्षेत्र हैं और जो हमारा दक्षिणी क्षेत्र है, यहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम लोग अपनी लाल और पीली मिट्टी को आप देखते हैं कि यहाँ पर हमें देखते हैं। तो ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है ये सारा हमारा लाल और पीली मिट्टी वाला क्षेत्र है ना। दक्षिण भारत के इलाके हुए, उसी के साथ आप देख पा रहे हैं कि उड़ीसा हुआ, छत्तीसगढ़ हुआ, इन क्षेत्रों के अंदर और दक्षिण के जो किनारे वाले इलाके हैं वहां पर हमें क्या दिखता है, लाल और पीली मिट्टी दिखती है। तो लाल और पीली मिट्टी किस चीज से बनी है, ये भारत के किन क्षेत्रों में दिखती है, इसको हमने बहुत अच्छे तरीके से आपके सामने रखा। भारत के अंदर अगर हम लोग देखें, एक और प्रकार की हमारी मिट्टी हमें दिखती है, इसको हम लोग कहते हैं लेटराइट मृदा। क्या कहा जाता है दोस्त? इसको कहा जाता है लेटराइट मृदा, है ना। अच्छा, ये जो लेटराइट वाली मृदा है, <clears throat> ये जो आपकी लेटराइट मृदा है, ये हमें मुख्य तौर पर उन इलाकों में दिखती है जहां पर ज्यादा तापमान है और जहां पर ज्यादा बारिश भी होती है, ठीक है। तो लेटराइट मृदा मुख्य तौर पर अगर हम लोग देखें तो भारत के उन इलाकों में हमें दिखती है जहां पर तापमान ज्यादा है, अधिक गर्मी है और अधिक बारिश भी पड़ती है, ऐसे इलाकों में हमें लेटराइट मृदा दिखती है। कुछ इस प्रकार से आप देखते हैं कि वो दिखने में होती है, है ना। आपको ईंट के प्रकार की दिख रही होगी, ईंट के तरीके, जैसे आप जब ईंट टूट जाती है तो कुछ इस प्रकार से ही दिखती है। तो लेटराइट मृदा कुछ इस प्रकार से होती है और भारत में उन इलाकों में हमें दिखती है जहां पर ज्यादा गर्मी पड़ती है, है ना। और जहां ज्यादा गर्मी और जहां ज्यादा बारिश है उन्हीं इलाकों के अंदर हम लोग लेटराइट मृदा को अच्छी मात्रा में देखते हैं। तो भारत में ज्यादा बारिश कहाँ होती है? आप सभी को पता है कि दक्षिण भारत में होती है भैया, है ना। आप क्या देखते हैं कि भारत में जो हमारे दक्षिण भारत है, ये जो इलाका आप देख रहे हैं कोना वाला जो है इधर, यहाँ पर हमें लेटराइट मृदा दिखती है, ठीक है दोस्तों। ऐसे आप देख पा रहे हैं कि इधर के क्षेत्र में हमें मुख्य तौर पर आपको दिख पा रहा है कि ये हमें लेटराइट मृदा इन क्षेत्रों में, तो जो समुद्र के किनारे वाले क्षेत्र हैं वहां पर ज्यादा बारिश है, गर्मी भी है और इसी वजह से हम यहाँ पर लेटराइट मृदा को देखते हैं, है ना। और ये हमारे भारत में कर्नाटक राज्य हुआ, केरल राज्य हुआ, मध्य प्रदेश का क्षेत्र हुआ, तमिलनाडु का जो आसपास का इलाका हुआ, है ना, तमिलनाडु का जो हमारा आसपास का क्षेत्र हुआ, यहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं, लेटराइट मृदा को देखते हैं। तो भारत की ये एक और बहुत ही महत्वपूर्ण मृदा रही, इसके बारे में हमने देखा। ये अधिक गर्मी वाले और अधिक बारिश वाले इलाकों में होती है। ये कुछ ईंट के रूप में दिखती है, ईंट के प्रकार में दिखती है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि केरल, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, असम इलाकों में हम लोग इस प्रकार की मिट्टी को देखते हैं, ठीक है। और इसके अंदर क्या किया जाता है, देखो जैसे काली मिट्टी में हम लोग कपास को उगाते हैं, लेटराइट मृदा के अंदर सबसे ज्यादा क्या किया जाता है, काजू की फसल को उगाया जाता है। काजू पता है आप सभी को? जी हाँ, आप सभी जरूर खाते होंगे। काजू की जो फसल होती है वो हम लोग लेटराइट मृदा के अंदर ही उगाते हैं, ठीक है। तो लेटराइट मृदा को हमने अच्छे तरीके से पढ़ा। बढ़ते हैं आगे। अब एक और हमारी मृदा होती है जो हमें भारत के अंदर दिखती है, इसे हम लोग कहते हैं मरुस्थलीय मृदा।
बहुत ही आसान सवाल है दोस्तों, मरुस्थल का मतलब होता है रेगिस्तान। और अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत के अंदर कहां पर रेगिस्तान मिलता है तो आप लोग जरूर बता देंगे। भारत के अंदर जो हमें रेगिस्तान दिखता है वो हमें राजस्थान में दिखता है, है ना। आप सभी को पता है दोस्तों कि भारत का जो हमारा रेगिस्तानी इलाका है वो हमें राजस्थान में दिखता है। ये रहा हमारा राजस्थान, जी हाँ, है ना। तो रेतीली जो हमारी जमीन होती है, जो हमारा रेत वाली मृदा होती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, मरुस्थलीय मृदा के तौर पर देखते हैं। इसका रंग लाल होता है और उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि भूरा भी भूरा भी होता है। और ये ना बहुत ज़्यादा गर्म होती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो इसके अंदर हम लोग देखते हैं कि इसको इसके अंदर मुख्य तौर पर पानी की आप क्या देखते हैं कि कमी होती है, है ना। इसमें नमी की मौजूदगी नहीं होती, पानी तो बिल्कुल होता ही नहीं भैया, रेत है, है? तो मरुस्थलीय मृदा हमें रेगिस्तानी इलाकों में दिखती है। भारत के अंदर जो हमारी ये रेगिस्तान है, थार डेजर्ट, ये हमें दिखता है राजस्थान के अंदर। ये लाल और भूरे रंग की होती है, इसमें पानी की कमी होती है। और इसके अंदर अगर हम लोग उचित, अगर हम इस मृदा को खेती के तौर पर प्रयोग में लाना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि इसमें खेती की जाए, तो उचित मात्रा में, अगर हम अच्छी मात्रा में पानी दें तो इसमें खेती भी की जा सकती है। हमारा जो पश्चिमी राजस्थान है, जैसलमेर का जो इलाका हुआ, वहां पर हम लोग क्या देखते हैं, इस प्रकार की मरुस्थलीय मृदा को देखते हैं। ठीक है, तो अभी भी हमने मरुस्थलीय मृदा को देखा, इसकी, इसके रंग को, इसके तापमान को, इसकी विशेषताओं को और कहां पर यह पाई जाती है उसको हमने आपके सामने पेश किया। भारत के अंदर एक और प्रकार की हमारी मिट्टी होती है दोस्तों, और इस प्रकार की जो हमारी मिट्टी होती है इसको हम लोग कहते हैं वन मृदा। क्या कहा जाता है, इस प्रकार की जो हमारी ये मिट्टी है इसको हम लोग कहते हैं वन मृदा। ये जो हमारी वन मृदा है ये मुख्य तौर पर हमारे पर्वतीय क्षेत्र, भाई पहाड़ों में भी तो हमें मिट्टी दिखती है ना, है ना। तो जो हमारे पहाड़ी इलाके हैं, जो हमारे आपको हिमालय के आसपास के जम्मू कश्मीर, हिमाचल, उत्तराखंड के अंदर जो हमारे क्षेत्र दिखते हैं, वहां पर जो पाई जाने वाली हमारी मृदा होती है उसे हम लोग वन मृदा के तौर पर देखते हैं। इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, वन मृदा कहते हैं। तो ये जो हमारा पूरा का पूरा आप देख पा रहे हैं कि जम्मू कश्मीर, हिमाचल के आसपास का क्षेत्र होता है, इसको हम लोग वन मृदा के तौर पर देखते हैं। और यहाँ पर आप लोग देखते हैं कि इस प्रकार की जो हमारी ये मिट्टी होती है, ये आप लोग देखते हैं कि ये मौसम के अनुरूप जब ज़्यादा बारिश होती, जब ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है तो उसमें इसकी जो विशेषताएं होती हैं वो थोड़ी परिवर्तित हो जाती हैं। तो वन मृदा पहाड़ी इलाकों में दिखती है, मौसम के अनुरूप इनमें बदलाव होता हुआ दिखता है। ये सिल्टदार होती है, इसके अंदर सिल्ट की मौजूदगी होती है। और आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर ये जब ऊपरी क्षेत्र से नीचे की तरफ आती है तो ये महीन हो जाती है। महीन का मतलब क्या होता है, बारीक हो जाती है। तो ऊपर वाले क्षेत्रों में अगर आप लद्दाख के क्षेत्र में देखें तो भैया यहाँ की जो मिट्टी है वो ठोस है, वो मजबूत है। जैसे जैसे आप थोड़ा थोड़ा नीचे आते जाएंगे तो आप यहाँ की जो वन मृदा है उसके अंदर आप बारीकपन देखते हैं, वो कमजोर होती हुई आपको दिखती है। ठीक है, तो भारत के अंदर ये एक और हमारी वन मृदा कहलाती है। अब हमने मृदाओं के बारे में तो पढ़ लिया दोस्तों, अब यहां से हम लोग आप सभी को लेके चलेंगे भू निम्नीकरण के बारे में। ये भी सवाल बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, आपके पेपर में यहां से बहुत बार सवाल बनते हैं और इसको समझना बहुत ज्यादा हमारे लिए महत्वपूर्ण होगा। उम्मीद की जाती है कि अब तक जितने भी चीज़ों को हमने आप सभी के सामने प्रस्तुत किया है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से आपके दिमाग में आ गई होंगी और किसी प्रकार का कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन आपके समक्ष बिल्कुल भी नहीं होगा।
बढ़ते हैं आगे दोस्त, यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करेंगे भू निम्नीकरण क्या है। निम्नकरण का मतलब क्या होता है? निम्न, है ना, निम्न आप लोगों ने जरूर सुना होगा। निम्न का मतलब होता है कमी। निम्न का मतलब क्या होता है दोस्तों? कमी हो जाना। हमारी जो जमीन है, हमारी जो भूमि है, इसकी उपजाऊ शक्ति में, है ना, इसकी जो शक्ति है, इसकी जो पावर है, उसमें कमी हो जाना ही क्या कहलाता है? भू निम्नीकरण कहलाता है। अब जमीन के अंदर कमी कैसे हो रही है, चलिए इसको देख लेते हैं, है ना। तो हम लोग बात कर रहे हैं किसके बारे में दोस्तों? हम लोग बात कर रहे हैं भू निम्नीकरण का। तो भू निम्नीकरण का मतलब होता है कि जमीन की जो उपजाऊ क्षमता है, जमीन की जो अपनी पावर है, जमीन की जो शक्ति है, उसमें कमी आ जाना ही क्या कहलाती है? भू निम्नीकरण कहलाती है। और भू निम्नीकरण क्यों हो जाती है भाई? भू निम्नीकरण हो जाती है कि हमने क्या किया, हमने पेड़ों को काट दिया, हमने क्या किया, हमने वनोन्मूलन कर दिया, जंगलों को खत्म कर दिया। अब जब जंगल ही नहीं रहेंगे तो भूमि के अंदर उसे उर्वरक क्षमता के लिए क्या होगी, ज्यादा पावर नहीं मिलेगी। तो ज्यादा हमने क्या किया, मुख्य तौर पर जंगलों को काटने से, उसी के साथ अति पशुचारण। अति पशुचारण का मतलब हुआ कि बहुत ज्यादा जानवर हमारे चले गए, जंगलों को हमने काट दिया, हमारे जानवरों ने क्या किया, पेड़ पौधों को खा लिया, तो उससे भी जो जमीन की शक्ति होती है वो कमजोर होती है, भूनिम्नीकरण होता है। उसी के साथ आप देखते हैं कि जमीन के छोटे छोटे टुकड़े विभाजित कर दिए गए, खेती के लिए जमीन के अगर ज्यादा ज्यादा टुकड़े विभाजित कर दिए जाते हैं तो उसमें भी जो जमीन की शक्ति होती है वो कमजोर पड़ जाती है। और ज्यादा पानी देने से भी आप क्या करते हैं कि अगर अधिक से ज्यादा मात्रा में पानी दे देंगे तो आप देखते हैं कि तब भी जमीन की जो शक्ति होती है वो कम हो जाती है। हर चीज को जरूरत में करना चाहिए, अगर आप उसको जरूरत से ज्यादा करेंगे तो वो हानिकारक होती है, और इसी मात्रा में अगर आप लोग ज्यादा पानी देंगे तो इससे भी जमीन की शक्ति कम हो जाती है। तो भू निम्नीकरण यानी कि जमीन की शक्ति का कम होना और इसके क्या क्या कारण है उसको हमने आपके सामने पेश किया। <clears throat> अगला सवाल है, इसको अच्छे तरीके से समझते हैं। पेपर में ये भी सवाल पूछा जाता रहा है, पूछा जा रहा है कि मृदा अपरदन क्या है, है ना। अपरदन का मतलब क्या होता है दोस्तों? अपरदन का मतलब होता है कटाव। क्या मतलब होता है? कटाव, कट जाना, मिट्टी का कट जाना ही क्या कहलाता है? अपरदन कहलाता है। मृदा अपरदन, मिट्टी का कटाव। अब भाई मिट्टी कटती कैसे है? आप देखें कि मुख्य तौर पर मिट्टी का कटाव या फिर जिस तरीके से मिट्टी मौजूद है उसमें कटाव आ जाना, उसमें कट जाना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी प्रक्रिया को हम लोग मृदा अपरदन कहते हैं। अब मिट्टी मुख्य तौर पर कट कैसे जाती है? आप देखें कि यहाँ पर पीछे का जो ये इलाका आपको दिख रहा है, पीछे का ये जो क्षेत्र आपको दिख रहा है, ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र आपको दिख रहा है, इसके अंदर आप लोग देखें कि मुख्य तौर पर पानी यहाँ पर मिट्टी मौजूद थी, बहुत ज्यादा तेजी के साथ पानी आया, बहुत ज्यादा तेजी के साथ पानी आया तो पानी ने क्या कर दिया, मिट्टी को काट दिया। पीछे एक भाग रह गया मिट्टी का, जमीन का, और आगे वाला भाग कट गया। तो पानी की वजह से, उसी के साथ साथ आप लोग क्या देखते हैं दोस्तों कि हमने गलत तरीके से, गलत तरीके से जब हम अपने हल का प्रयोग करते हैं तो उसकी वजह से भी मिट्टी के अंदर कटाव की उपस्थिति होती है। तो मृदा अपरदन का मतलब क्या हुआ? मिट्टी का कटाव, है ना। तो मिट्टी के कटाव को ही हम लोग मृदा अपरदन कहते हैं। जब हम जरूरत से ज्यादा जंगलों को काट देते हैं और पानी की वजह से भी आप देखते हैं कि मृदा अपरदन होता है, गलत तरीके से खेती करने से भी मृदा अपरदन आपको होता हुआ दिखता है।
अब मृदा अपरदन है क्या, ये तो हमने देख लिया, और मृदा अपरदन हो कैसे रहा है उसको भी हमने देखा। बढ़ेंगे आगे, डिस्कशन करेंगे मुख्य तौर पर कि आखिर मृदा अपरदन को रोका कैसे जा सकता है दोस्त, है ना। डिस्कशन करते हैं दोस्तों कि मृदा अपरदन की रोकथाम हम लोग कैसे कर सकते हैं। तो अगर आपको मृदा अपरदन को रोकना है, अगर आप लोगों को मृदा के कटाव को रोकना है, क्या करना है, अगर आपको मृदा के कटाव को रोकना है तो इसके लिए क्या है भैया, हमें कुछ तरीकों पर ध्यान देना होगा। और वो क्या है कि सबसे पहले हमें मुख्य तौर पर क्या करना होगा, जो हमारी पेड़ हैं उनको ज्यादा से ज्यादा लगाना होगा। तो ज्यादा पेड़ों को अगर आप लगाएंगे तो मिट्टी के अंदर कटाव पैदा नहीं होगा, मिट्टी में अपरदन आप होते हुए नहीं देखेंगे। तो ज्यादा से ज्यादा एक तो आपको पेड़ों को लगाना है, उसी के साथ आप देखें कि मृदा अपरदन से बचने के लिए जो पहाड़ी इलाके हैं उसमें पता है क्या किया जाता है, पहाड़ी इलाकों में हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, सीढ़ी नुमा खेती देखते हैं। क्या देखते हैं, सीढ़ी नुमा खेती, है ना, सीढ़ी नुमा खेती। अब भाई देखो यहाँ पर तो पूरी मिट्टी में कटाव है, तो हमने क्या किया, सीढ़ी नुमा खेती करी, है ना, स्टेप बाय स्टेप। तो मृदा अपरदन से बचने के लिए, ताकि मिट्टी में कटाव जो है उसको खत्म किया जा सके, पहाड़ी क्षेत्रों में सीढ़ी नुमा खेती की जाती है और इसी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाए जाते हैं, जिसके जरिए हम लोग मृदा अपरदन को रोक सकते हैं, मिट्टी के कटाव को रोक सकते हैं। और उसी के साथ साथ पेड़ों को रक्षक मेखला, रक्षक मेखला का मतलब होता है कि सीक्वेंस वाइज एक साथ पेड़ों को लगाना, एक साथ पेड़ों को लगाने से भी, एक साथ पेड़ों को लगाने से भी, है ना, हम लोग मिट्टी के कटाव को पूरे पूरे तौर पर रोक सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्त। अगला सवाल आप सभी के सामने पेश करते हैं, मृदा अपरदन क्या है, मृदा अपरदन की पूरी कहानी को हमने देखा। अब यहां पर हम लोग देख रहे हैं कि जो आपका संसाधन है स्वामित्व के आधार पर, स्वामित्व का मतलब क्या होता है, स्वामित्व आप लोगों ने जरूर शब्द को देखा होगा, स्वामित्व का मतलब होता है मालिक, है ना, कि भाई खनिज का, आपके संसाधनों का मालिक कौन है, है ना, मालिक कौन है, इसके आधार पर भी हम लोग संसाधनों के अलग अलग रूपों को देखते हैं। और स्वामित्व के आधार पर कि संसाधनों का मालिक कौन है, इसकी चार कैटेगरीज हैं। सबसे पहले, है ना, सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं दोस्तों, सबसे पहला कहलाता है व्यक्तिगत संसाधन। बहुत आसान सी बात है, ज्यादा मुश्किल नहीं है। व्यक्तिगत संसाधन का मतलब हुआ ऐसे संसाधन जो एक व्यक्ति विशेष या फिर उसके परिवार के होते हैं। जैसे आपका घर, आपका अपना ही तो है, किसी और का तो नहीं है ना। जी हाँ, जैसे आपका, आप क्या देखते हैं कि आपका क्रिकेट बैट हुआ, आपका फोन हुआ, ऐसी चीजें जो एक व्यक्ति या फिर उसके परिवार विशेष की होती हैं, ऐसे संसाधनों को हम लोग व्यक्तिगत संसाधन कहते हैं। जैसे आपकी घर की जमीन हुई, आपका घर हुआ, आपका बाग बगीचा हुआ, जो निजी यूज में आते हैं, जो पर्सनल यूज में आते हैं, ऐसे संसाधनों को हम लोग व्यक्तिगत संसाधन कहते हैं। मालिक आप हैं इसके, कोई और तो मालिक नहीं है ना। तो स्वामित्व के आधार पर सबसे पहला जो हमारा संसाधन है उसे हम लोग कहते हैं व्यक्तिगत संसाधन, जो किसी एक व्यक्ति या फिर एक परिवार के आप देखते हैं कि अंडर आते हैं। दूसरा हमें दिखता है दोस्तों सामुदायिक संसाधन।
भाई सामुदायिक संसाधन का मतलब क्या होता है? सामुदायिक संसाधन का मतलब होता है कि इस पर किसी एक व्यक्ति विशेष या फिर परिवार का राज नहीं होता, ये सबके होते हैं, ये पूरे समुदाय के होते हैं। ऐसे संसाधन जो किसी एक व्यक्ति विशेष के नहीं होते, जो आपको दिखता है कि सभी के होते हैं, ऐसे संसाधनों को हम लोग मुख्य तौर पर क्या कहते हैं? सामुदायिक संसाधन के तौर पर पुकारते हैं। जैसे आपके घर के पास मौजूद जो पार्क है वो सामुदायिक संसाधन है। क्या आप पार्क के बाहर खड़े हो जाएंगे कि मैं किसी को आने नहीं दूंगा, ये मेरा पार्क है? ऐसा तो नहीं है। सामुदायिक संसाधन का मतलब हुआ ऐसे संसाधन जो सबके यूज में आएंगे, जो पूरी कम्युनिटी यूज करेगी। जैसे आपके आसपास मौजूद पार्क हुआ, शमशान घाट हुआ, मंदिर मस्जिद हुए, ये सभी कैसे कहलाते हैं? हमारे सामुदायिक संसाधन कहलाते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तीसरा मालिक कौन है? स्वामित्व के आधार पर जो हमारा तीसरा एक आपको संसाधन दिखता है, इसको हम लोग कहते हैं राष्ट्रीय संसाधन। राष्ट्रीय संसाधन का मतलब क्या होता है दोस्तों? राष्ट्रीय संसाधन का मतलब है ऐसे संसाधन जो किसी देश की सरकार के होते हैं, है ना। ऐसे संसाधन जो किसी देश की सरकार के होते हैं, है ना। तो ऐसे संसाधन जो किसी देश की सरकार के होते हैं, उस देश की सरकार ने उनको स्थापित किया होता है, ऐसे संसाधनों को हम लोग क्या कहते हैं? राष्ट्रीय संसाधन कहते हैं। उस देश की सरकार की प्रॉपर्टी होती है वो। जैसे अगर हम लोग देखें हमारे देश की जो भारतीय रेल है, क्या आप कहेंगे कि ये मेरी है? नहीं। क्या चंद पांच छह लोग मिलके कह सकते हैं कि ये हमारी है? नहीं, ये देश की सरकार की प्रॉपर्टी है, देश की राष्ट्रीय संसाधन है। तो राष्ट्रीय संसाधन ऐसे संसाधन होते हैं जो किसी देश की सरकार के अधीन आते हैं, है ना। इस पर कोई व्यक्तिगत अपना क्या नहीं कह सकता कि भाई इस पर हमारा स्वामित्व है, ऐसा नहीं हो सकता। और अगर आपने इस संसाधन को तोड़ा या फिर इसको आपने बर्बाद किया तो आपसे सरकार उचित मुआवजा भी ले सकती है, आपसे हर्जाना भी लिया जा सकता है। अब स्वामित्व के आधार पर चौथा और आखिरी जो हमारा संसाधन होता है दोस्तों, उसे हम लोग कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय संसाधन, जिसको हम पहले भी पीछे देख चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय संसाधन का मतलब हुआ कि किसी एक देश का नहीं है। आप देखते हैं कि ये पूरी दुनिया के संसाधन के तौर पर इसे हम देखते हैं कि किसी देश की तटीय सीमा से, जैसे हमारा ये प्यारा भारत है, किसी देश की तटीय सीमा से 200 किलोमीटर के बाद का जो क्षेत्र होगा, ये जो क्षेत्र होगा, है ना, किसी देश के अंदर आपके देखें कि वहां की जो तटीय सीमा है, उस तटीय सीमा के 200 किलोमीटर के बाद का जो संसाधन होंगे उसको हम लोग क्या कहते हैं? अंतर्राष्ट्रीय संसाधन कहते हैं। इस पे किसी एक देश का कब्जा नहीं होगा। इस पर आप देखें कि संयुक्त राष्ट्र संघ या फिर दुनिया के सभी लोग वहां उस इलाके में मौजूद संसाधनों का प्रयोग करते हैं। तो स्वामित्व के आधार पर हमने भिन्न भिन्न प्रकार के जो हमारे संसाधन थे उनकी कहानी को आपके सामने प्रस्तुत किया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और यहां पर हम लोग आपके सामने महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, कुछ एमसीक्यूज हैं, दो तीन, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, इनको भी आपके सामने रखते हैं और बहुत अच्छे तरीके से इसको समझेंगे। आ, साल उन्नीस सौ बयानवे में आप क्या देखते हैं कि दुनिया में ना लोग, जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे पूर्वज लालची रहे, शरारती रहे, संसाधनों का गलत तरीके से प्रयोग किया। तो साल उन्नीस के आसपास ना उस समय के जो नेता लोग थे उन लोगों को रियलाइज हुआ कि भाई बहुत गलती कर दी, और अगर हमने अब भी अपने आप को नहीं सुधारा तो हम लोग आने वाले समय में बहुत गलत तरीके से क्या करेंगे, अपनी पृथ्वी के अस्तित्व को खत्म कर देंगे। इसी को ध्यान में रखते हुए कि मनुष्य क्या करे, मनुष्य सतत पोषणीय विकास करे। क्या करे, सतत पोषणीय विकास। ये संसाधन तो विकास तो करें लेकिन पर्यावरण का नुकसान ना करें। सतत पोषणीय विकास को ध्यान में रखकर एक मीटिंग हुई और इसी मीटिंग को हम लोग क्या कहते हैं, पृथ्वी सम्मेलन भी कहते हैं, है ना। और इसको एक और नाम से पुकारा जाता है, इसको क्या कहा जाता है वो हम आपको बताएंगे। तो साल उन्नीस सौ बयानवे में दुनिया में जो विकास हो वो सतत पोषणीय विकास हो, पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बिना हो, इसको लेकर एक मीटिंग हुई। कौन से शहर में हुई ये पूछा जा रहा है। तो ये meeting Rio de Janeiro, Brazil का एक शहर है, यहाँ पर आप लोग देखते हैं कि इस मीटिंग को किया गया था और इसको रियो मीटिंग के नाम से भी जानते हैं, है ना। इसको रियो सम्मेलन भी कहते हैं। इस मीटिंग को रियो सम्मेलन के तौर पर भी पुकारा जाता है क्योंकि रियो शहर में हुआ था, ठीक है। अगला सवाल है दोस्तों, आपसे पूछा जा रहा है कि साल उन्नीस सौ बयानवे के जो पृथ्वी सम्मेलन था, दुनिया के अलग अलग नेताओं ने इसके अंदर अपना योगदान दिया था। टोटल कितने देशों के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, वहां के प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति आपको देखते हैं वो आए थे। तो लगभग दुनिया के 170 से भी ज्यादा अलग अलग जो देश के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे वो इसके अंदर आए थे। और इसी पृथ्वी सम्मेलन के अंदर क्या किया गया था दोस्तों, एक और चीज प्रस्तुत की गई थी जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं एजेंडा 21। अब एजेंडा 21 क्या है चलिए समझ लीजिए। एजेंडा 21 क्या है कि इस मीटिंग में जो साल उन्नीस सौ बयानवे में आप देखते हैं हुई, जिसे हम लोग पृथ्वी सम्मेलन भी कह रहे हैं और उसी के साथ साथ रियो सम्मेलन भी कह रहे हैं, है ना। इसी इसी मीटिंग के अंदर यह तय हुआ 21 बातों पर डिस्कशन हुआ। तो जब ये सभी नेता लोग मिले, काफी दिनों तक मीटिंग चली और इसमें यह डिसाइड हुआ कि हमें 21 बातों को मानना होगा, पूरी दुनिया 21 बातों पर चलेगी। क्या थी 21 बातें कि सबसे पहले तो हम लोग सतत पोषणीय विकास करेंगे, हम पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, जो गरीब देश हैं उनकी मदद की जाएगी अमीर देशों के द्वारा, दुनिया के अंदर से बीमारियों को खत्म किया जाएगा, दुनिया के अंदर से आतंकवाद को कम किया जाएगा, दुनिया के अंदर से हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पानी को स्वच्छ करेंगे। तो कुछ 21 बातें थी, इसी को एजेंडा 21 कहा गया, जो साल उन्नीस सौ बयानवे के रियो सम्मेलन या फिर पृथ्वी सम्मेलन में की गई थी। और इसी के साथ हम आपको बताएं दोस्तों कि आपका ये चैप्टर खत्म, खल्लास, फिनिश, मुबारक हो, मिठाइयां बंटवा दो, ठीक है। तो संसाधन एवं विकास भूगोल का एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर आपके पेपर में पूछा जाता है। इस चैप्टर से संबंधित सारे के सारे क्वेश्चंस को हमने आपके सामने रखा। ये चैप्टर पूरे तौर पर अब आपके सामने रखा गया है। इसके लॉन्ग क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चंस और आपके एमसीक्यूज के क्वेश्चंस को हमने रखा। उम्मीद है कि आपको ये चैप्टर जरूर पसंद आया होगा, है ना। कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी ये क्लास कैसे लगी, है ना। जरूर अपना आप लोग फीडबैक दें। उसी के साथ साथ दोस्तों एक और चीज जो मैं आपसे पूछना चाहूंगा वो ये है कि आप अगली क्लास किस आ, क्या है पार्ट पर, किस चैप्टर पर कराना चाहते हैं। अधिकतर बच्चों ने कहा था सर यूरोप में राष्ट्रवाद, वो जो हिस्ट्री का चैप्टर है ना वो करा दो। तो अगर आप लोग वो चैप्टर चाहते हैं तो आप लोग जरूर कमेंट में लिखें।
और बताएंगे आप अगली क्लास किस चैप्टर पे करवाना चाहते हैं, ठीक है। तो जिस चैप्टर की सबसे ज्यादा होगी डिमांड उसी चैप्टर को करेंगे हम लोग आपके सामने शेयर, ठीक है। अपना ध्यान रखें दोस्तों, आप लोग अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई को करते रहें। इस चैप्टर को अब हम लोग यहाँ पर समाप्त करते हैं, अपनी क्लास को हम लोग यहाँ पर समाप्त करते हैं। चैप्टर का नाम जरूर बताइएगा जिसको आप लोग अपनी आने वाली क्लासेस में देखना चाहते हैं। आप लोग अपना ध्यान रखें। हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।